जय श्रीमन नारायण दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और आज जानते हैं कि तुलसी की पूजा किस तरीके से करनी चाहिए। देखिए, तुलसी की पूजा तो सभी करते हैं, पर अगर आप इस तरह से पूजा करेंगे तो आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। बात करेंगे तुलसी के पौधे की, उसके औषधीय गुणों के बारे में। तो आपने काफ़ी कुछ पढ़ा होगा, सुना होगा। आज मैं आपको बताऊंगी उसके प्रभाव आपके जीवन पर। तुलसी का पौधा लगाकर आप अपने घर के दोषों से मुक्ति पा सकते हैं। देखिए, तुलसी जो है मुख्यतः दो तरीके की होती है, राम तुलसी या फिर श्याम तुलसी। और ये दोनों ही प्रकार की तुलसियों में सिर्फ रंग भेद होता है, उसके अलावा कुछ गुणों को छोड़ करके बाकी जो गुण है वो समान होते हैं। वर्षों पहले से घर के आंगन में तुलसी का पौधा लगाने की परंपरा चली आ रही है। महिलाएं प्रतिदिन पूजा करके जल अर्पित करती हैं। घर से निकलने से पहले तुलसी के दर्शन करना बेहद ही शुभ माना जाता है। इसीलिए ये कहा भी गया है कि तुलसी के पौधे को घर के आंगन में लगाना चाहिए ताकि घर में कोई भी अनिष्टकारी शक्ति प्रवेश न कर सके और जो भी घर से बाहर जा रहा हो वो तुलसी के दर्शन करके ही बाहर जाए। तुलसी का जो पौधा है वो औषधीय गुणों से परिपूर्ण माना गया है। इनकी पत्तियों में कीटनाशक जो है विशेष गुण पाया गया है, इसलिए मंदिरों में चरणोदक जल में तुलसी की पत्तियां डाली जाती हैं। इससे जल के सारे कीटाणु नष्ट हो जाते हैं और जल शुद्ध हो जाता है। इसीलिए इसकी पत्तियों का इस्तेमाल मंदिर के चरणोदक जल में किया जाता है। यदि कोई भी व्यक्ति तुलसी की माला से किसी भी लक्ष्मी मंत्र का यथाशक्ति एक या फिर ग्यारह माला का रोज जाप करे तो धन में लाभ होने लगता है, धन की प्राप्ति होने लगती है और उसके परिवार में सुख समृद्धि आती है। जो भी व्यक्ति रोज सुबह के समय स्नान करने के बाद में तुलसी के नीचे घी का दीपक जला करके पूजन करता है, उस व्यक्ति के देव दोष समाप्त हो जाएंगे, ऐसा कहा जाता है, ऐसा शास्त्रों में लिखा हुआ है। एक गमले में आप क्या करें, एक पौधा तुलसी का और एक पौधा काले धतूरे का लगा लें। इस बात को आप बहुत ध्यान से सुने। मैं ये जो बात बता रही हूँ वो उन लोगों के लिए है जिनकी कुंडली में पितृ दोष चल रहा है। अगर आप ये एक छोटा सा उपाय कर लेंगे तो आपको पितृ दोष से तुरंत ही मुक्ति मिल जाएगी। तो जैसा कि मैंने बताया आपको क्या करना है, एक गमले में एक पौधा आप तुलसी का लगाएं और दूसरे गमले में आपको काले धतूरे का पौधा लगाना है। इन दोनों पौधों पर आपको प्रतिदिन स्नान करने के बाद में शुद्ध जल में कुछ बूंदे कच्चे दूध की मिला करके उसको अर्पित करना है। जो भी व्यक्ति इस उपाय को एक वर्ष तक करेगा उसे पितृदोष से मुक्ति मिल जाएगी। साथ ही उसको ब्रह्मा, विष्णु, महेश इन तीनों की संयुक्त पूजा का फल भी मिलेगा, क्योंकि विष्णु प्रिया होने के कारण तुलसी विष्णु रूप है और साथ ही काला धतूरा शिव रूप है और तुलसी की जड़ों में ब्रह्मा जी का निवास स्थान माना जाता है। अब जान लेते हैं एक और आखिरी उपाय जो कि पितृ दोष मुक्ति से जुड़ा हुआ है। जिन लोगों की कुंडली में पितृ दोष चल रहा है उनको ये छोटा सा उपाय भी ज़रूर से कर लेना चाहिए। आपको क्या करना है, एक छोटा सा चांदी का सर्प बनवाना है। इस सर्प की पूजा जिस दिन चतुर्दशी हो उस दिन स्नान करके तुलसी के पौधे के नीचे आपको रखना है और फिर उसके ऊपर दूध, अक्षत, रोली लगा करके इसकी पूजा करनी है। घी का दीपक जलाना है। जिस समय आप पूजा करें उस समय व्यक्ति का जो मुख है, जो उसका चेहरा है, वो पूर्व दिशा की तरफ होना चाहिए। उसके बाद में आपको भोग अर्पित करना है और अपनी क्षमता के अनुसार आप दान ज़रूर से करें। दीपक जब ठंडा हो जाए तो उसके बाद में चांदी के सर्प को पूजा करने वाला जो व्यक्ति है वही उसको उठाएगा और उसको उठा करके किसी नदी में प्रवाहित कर दे। इस प्रकार आपको इस पूजा को करना है और इस पूजा को आपको 11 दिन तक करना है। ऐसा करने से काल सर्प दोष जो है वो आपकी कुंडली से दूर हो जाएगा। अब जान लेते हैं मंत्र। आपको स्क्रीन पर एक मंत्र दिखाई दे रहा होगा। ये वो मंत्र है, जब भी आप तुलसी की पूजा करें तो आपको इस मंत्र का पाठ करना है, इस मंत्र का जाप करना है, तभी आपको तुलसी की पूजा करनी है। मंत्रों का जो उच्चारण है वो बिल्कुल सही तरीके से होना चाहिए, शब्द बिल्कुल सही तरीके से बोले जाने चाहिए, तभी आपकी पूजा जो है वो लगती है। अब जान लेते हैं वो मंत्र। जब आप तुलसी की पूजा करते समय आप जल देते हैं तो आपको इस मंत्र का उच्चारण करना है। जब आप परिक्रमा कर रहे होते हैं और परिक्रमा करते समय जब हम जल देते हैं तो ये वो मंत्र है। ये मंत्र इस प्रकार है: महाप्रसाद जननी सर्व सौभाग्य वर्धिनी आधि व्याधि हरा नित्यम तुलसी त्वम नमोस्तुते। ये मंत्र भी आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा और इस मंत्र का मतलब है कि हे तुलसी, आप संपूर्ण सौभाग्य को बढ़ाने वाली हैं, सदा आदि व्याधि को मिटाती हैं, आपको मेरा प्रणाम है। अब जान लेते हैं तुलसी के पत्ते तोड़ने का क्या नियम है। आपको अमावस्या चौदस तिथि को तुलसी के पत्तों को नहीं तोड़ना चाहिए। रविवार, शुक्रवार और सप्तमी तिथि को भी तुलसी के पत्तों को नहीं तोड़ना चाहिए। तुलसी से पत्ते तोड़ते समय आपको देवी तुलसी से पत्ते तोड़ने की इजाज़त लेनी चाहिए। बिना वजह, बिना किसी कारण तुलसी के पत्तों को नहीं तोड़ना चाहिए, बल्कि जो पत्ते झड़ कर के नीचे गिर गए हैं उन तुलसी के पत्तों को धो करके आप पूजा या फिर दवाई इस तरीके के कार्यों में इस्तेमाल करना ज़्यादा शुभ और अच्छा माना जाता है। अब जान लेते हैं वायु पुराण में तुलसी के पत्ते तोड़ने के संबंध में क्या कहा गया है। देखिए, वहाँ ये बताया गया है कि बिना स्नान किए जो व्यक्ति पूजा करता है और वही व्यक्ति तुलसी के पत्तों को तोड़ता है तो वो एक अपराधी है। उसकी की गई जो पूजा है वो निष्फल हो जाती है, इसमें कोई भी शंका नहीं है।
ऐसा वायु पुराण में लिखा गया है। तो आप कभी भी बिना नहाए और बिना तुलसी माता की इजाज़त लिए तुलसी के पत्तों को हरगिज़ भी नहीं तोड़ें। ये जानकारी यहीं तक ही। उम्मीद है दी गई जानकारी आपके काम आएगी और आप इसका लाभ उठाएंगे। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय श्रीमन नारायण दोस्तों।